In this video I will show you how to make your PC 10x faster. Let's start the video. सबसे पहले आप सर्च में आए और यहाँ पर टाइप करना है नोटिफिकेशन। जैसे ही नोटिफिकेशन टाइप करेंगे और इंटर के बटन पर प्रेस करेंगे तो हमारे पास ये बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमने क्या करना है, नोटिफिकेशन को डिसेबल करना है और यहाँ पर गेट टिप्स के ऊपर अनटिक करना है। तो इसके बाद इसको क्लोज़ करेंगे, फिर सर्च में आएंगे। सर्च में आने के बाद बैकग्राउंड टाइप करेंगे सर्च में। तो जैसे ही बैकग्राउंड टाइप करेंगे हम और इंटर के बटन पर प्रेस करेंगे तो हमारे पास ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। हमने क्या करना है, यहाँ पर बैकग्राउंड्स ऐप, जितने भी हमारे विंडोज़ में बैकग्राउंड्स ऐप्स हैं या जितने भी ऐप्स हैं जो बैकग्राउंड में वर्क कर रहे हैं, हम इसको डिसेबल कर देंगे और इसको मैनुअली भी हम डिसेबल कर सकते हैं। तो हम इसको तमाम जितने भी ऐप्स हैं उनको डिसेबल कर देंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे डेस्कटॉप पर और पर्सनलाइज पर क्लिक करेंगे। जैसे ही पर्सनलाइज पर्सनलाइज पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर हम राइट साइड पर अगर देखें तो कलर है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ट्रांसपेरेंसी को हम डिसेबल कर देंगे। अगर आपके पास ऑफ है तो आप इसको डिसेबल ही रहने दें, नहीं तो इसको डिसेबल कर लें। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, my computer के ऊपर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे टॉप पर अनइंस्टॉल और इसका डायलॉग बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने क्या करना है, जितने भी यूज़लेस हमारे पास जितने भी सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि हम यूज़ नहीं करते, इनको हम अनइंस्टॉल कर देंगे। अनइंस्टॉल के बटन पर क्लिक करके और बॉक्स को क्लोज़ करेंगे। इसके बाद राइट क्लिक करेंगे टास्क बार पर, एंड टास्क पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम टाइप करेंगे, आ, क्लिक करेंगे स्टार्टअप पर। और यहाँ पर जितने भी हमारे पास ऐप्स हैं जो हम जो स्टार्टिंग में इनेबल हैं, इनको हम डिसेबल कर देंगे या जिनकी हमें ज़रूरत नहीं है उनको हम डिसेबल कर देंगे। तो इसके बाद क्या करेंगे, हम रन कमांड में आएंगे और यहाँ पर एक सिंपल सी कमांड टाइप करेंगे सी एम डी ओके और यहाँ पर क्या करेंगे हम I P config slash flush D N S type करने के बाद इंटर करेंगे। तो जैसे ही हम इंटर करेंगे तो हमारी रिजॉल्वर कैशे जो है वो रिमूव हो जाएगी और PC की जो स्पीड है वो काफ़ी फास्ट हो जाएगी और इंटरनेट की स्पीड भी फास्ट हो जाएगी। इसके बाद क्या करना है, रन कमांड में आना है और टाइप करना है टेम्प। जैसे ही हम टेम्प टाइप करेंगे तो ओके के बटन पर क्लिक करेंगे, ये जो अपीयरेंस है हमारे पास इल्यूमिनेट होगी। तो इसको हम सिलेक्ट करेंगे, जितनी भी फाइल्स हैं इनको सिलेक्ट करने के बाद डिलीट कर देंगे। जिस तरह भी आप इसको डिलीट करना चाहते हैं इसको डिलीट कर लें। तो इसके बाद फिर हम रन कमांड में आएंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे परसेंटेज टेम्प परसेंटेज और ओके के बटन पर क्लिक करेंगे तो इसका सेम डायलॉग बॉक्स टेम्प जैसा ही ओपन हो जाएगा हमारे पास। इसको सिलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू करेंगे और इसके बाद हम क्या करेंगे, चेक के बटन पर क्लिक करके स्किप कर देंगे और हमारी जो फाइल्स हैं वो रिमूव हो जाएंगी। तो इसके बाद अब हमने क्या करना है, नेक्स्ट सेटिंग में हमने आना है my computer में और यहाँ पर सी ड्राइव में आना है, विंडोज़ में आना है और यहाँ पर फाइंड आउट करना है डिस्ट्रीब्यूशन, सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन और यहाँ पर हम डाउनलोड के बटन पर डबल क्लिक करेंगे और जितनी भी फाइल्स हैं इनको सिलेक्ट करके इनको सिलेक्ट ऑल करेंगे और डिलीट के बटन पर प्रेस कर देंगे।
तो इतना काम करने के बाद हम बॉक्स को क्लोज़ करेंगे और बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद हम फिर सर्च में आएंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे डिस्क क्लीन अप। तो जैसे ही डिस्क क्लीन अप हम टाइप करेंगे तो हमारे पास फ्रंट में अगर हम देखें तो हमारे पास डिस्क क्लीन अप है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो इसका जो बॉक्स है हमारे पास ओपन हो जाएगा। तो जैसे ही इसका बॉक्स हमारे पास ओपन होगा तो हम इसको ओके करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास जितने भी टिक्स हैं इनको टिक कर लेना है आपने और डिलीट फाइल्स करना है। तो ऑटोमेटिकली तमाम जितनी भी फाइल्स हैं जो कि हमारी कैशे, कुकीज़ और हमारे सिस्टम में जो भी प्रोसेसिंग है वो क्लोज़ हो जाएगी और हमारे PC की जो स्पीड है वो फास्ट हो जाएगी। बेसिकली जो सी ड्राइव है इसमें जो हमारी लो डिस्क स्पेस है वो भी इससे इम्प्रूव हो जाएगी, यानी कि ख़त्म हो जाएगी। तो इसके बाद सर्च में आएंगे और टाइप करेंगे सर्विसेज और इंटर के बटन पर प्रेस करेंगे तो ये बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। जैसे ही ये बॉक्स हमारे पास ओपन होगा, यहाँ पे अब हमने क्या करना है, प्रेस करना है डब्ल्यू का बटन कीबोर्ड से। तो ये प्रेस करते जाना है और यहाँ पर फाइंड आउट करना है Windows Update और ये डायलॉग बॉक्स के ऊपर हमने सिलेक्ट करना है डिसेबल। तो जैसे ही इसको डिसेबल करेंगे हम और ओके के बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास इसका जो बॉक्स है वो क्लोज़ हो जाएगा। तो इसको क्लोज़ करने के बाद अब हमने क्या करना है, राइट क्लिक करना है, माई computer पर प्रॉपर्टीज़ में आना है और राइट साइड पे हमने फाइंड आउट करना है एडवांस एडवांस सेटिंग, ठीक है। तो एडवांस सिस्टम सेटिंग पर हमने क्लिक करना है। यहाँ पर ये डायलॉग बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा हमने सेटिंग करनी है विजुअल इफ़ेक्ट्स है, बेसिकली इसको हमने क्लोज़ कर देना है। थर्ड ऑप्शन को हमने सेलेक्ट करना है, ओके करना है और क्लोज़ करना है। तो ये तमाम सेटिंग करने के बाद आपने क्या करना है, अपने PC को रीस्टार्ट कर देना है और आपके जो PC की स्पीड है वो टेन एक्स फास्टर हो जाएगी।